हेलो फ्रेंड्स मैं सुनिता गरबाल मेरे चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है तो आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रैस्पी तो चलिए बनाना सुरू करते हैं आज मैं आपको जटपट बनने वाली बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मठाई बनाना बताती हूं कैसे बनाई जाते हैं इसे हम घर में रखी हुई चीजों से बना करके तो यार करेंगे जब भी आपकी मीठा खाने की इच्छा है आप इसे बना सकते हैं तो चलिए देख लेते कैसे बनाया जाता है नौð सक्षाय मठाई बनानी के लिए यह हमनेने mortar से खाना पसंद करते हैं इसे बिच्छायक से गोलव काट लेते हैं अगर आपके आपको कूकी कटर नहीं है तो आपके सीभी कटोरी प्रेम उन्रचाश से खाएं देखिए इस तरीके से अब जो ये ब्रेड परचिये इसे हम फैकिंगे ने इसके हम ब्रेड क्रम्स बना लेंगे इस तरीके से हम सभी ब्रेडों को काट के तियार कर लेते हैं ये हमने ब्रेड की सभी सलाइस काट के रख लिये चलिए मठाई बनाना शुरू करते हैं मठाई बनाने के लिए हमने गैस पर कड़ाई रख दिये अब इसकी अंदर हम दो कप दूद डाल देते हैं अब इसमें से हम 1F करीब दूद बचा लेते हैं, इसका युज हम बाद में करेंगे, अब दूद को हम गरम होने देते अब जो हमने 1F कप दूद बचाया था, उसे हम इस बॉल मे डाल देते अब इसके अंदर दो टी स्पून बनीला कस्टेट पौडर डाल देते कस्टड पाउडर को दूद मच्छे से मेक्स कर देते अब ये कस्टड पाउडर दूद मच्छे से मेक्स हो गया है इसे हम साइड में देते और दूद को देख लेते अब इधर दूद भी बॉल हो गया है अब फ्लेम को हम स्लो कर देते अब जो custard powder हमने दूद में घोला था उसको हम थोड़ थोड़ा करके डाल देते हैं और चलाते जाते हैं जिससे कि इसमें lumps ना पड़े अब फ्लैम को हम वीजियम कर देते हैं आप देख पा रहे हैं दूद दीरे-दीरे गाड़ा होना शुरू हो गया है अब इस दूद को तीन से चार मिनट करीब लगाता है चलाते हैं और पका लेते हैं जिससे कि दूद के अंदर जो हमने custard powder डाला है उसका जो कच्छा पन है वो दूर हो जाए हमें इस दूद को ज्यादा गाड़ा नहीं करना है और जो साइड़ मिलाई आ जाती है उसे हम इस त थोड़ी सी कमिया ज्यादा भी कर सकते हैं चीनी को मिक्स कर देते हैं और दूद को दो मिनट करीब और पका देते हैं हमें दूद को पकाते समय ध्यान रखना है कि दूद को नीचे तली ते चलाते हुए पकाना है जिससे कि दूद नीचे तली में ना लगे दो मिनट करीब इसके अंदर 3政府 एलाइची को टीस्पूल, लाइची को मिक्स करutे लैक्सिक दीयक अब भर मंच को फिलेम को ओफ कर know का को पोड़ मतुशेटा कर देते हैं आप देजी घी की जगे oil का भी इस्तेमाल कर सकते हैं अब घी को हम गरम होने देते हैं अब यह गी गरम हो गया है हमें मीडियम गरम गी चाहिए अब जो हमने bread के slice काते ते वो हम इस गी में डाल देते अब इन्हें आप मीडियम फ्लेम पर गोल्डन ब्राउन किलर का होने तर फ्राई कर लेते हैं आप देख पार है हलके हलके गोल्डन दलर्की हो गया है अब हम इलको पलट देते हैं हमें इन्हें दौनों तरफ से क्रिस्पी होने तर फ्राई करना है फ्लेम को हम मीडियम ही रखेंगे अगर हम तेज फ्लेम पे इनको फ्राई करेंगे तो यह जल जाएंगे आप देख पार है यह दोनों तरफ से फ्राई हो गये अब इन्हें हम प्लेट में निकाल लेते हैं आएप देखिए किते बड़िया फ्राई हुए है अब बचे आएप ने भी हम फ्राई कर लेते हैं इन्हें भी हम बिलकुल इसी तरीके से फ्राई करेंगे जैसे हमने पहले किये थे अब यह भी दौनों तरफ से फ्राई हो गये इनको भी हम निकाल लेते जाफ चलिए अब हम इनको सर्फ कर लेते हमने जो दूद काड़ा किया था वह हम इसमें डाल देते हमें दूद को थोड़ा सा गरब ही डालना है यह मिठाई खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है अगर आपने घर में इसको बना लिया और किसी को खिलाया तो कोई प्रचान भी नहीं पाएगा कि यह घर की बनी हुई मिठाई है अब जो हमने ब्रेड फ्राई की थी वह हम इसके उपर लगा देते हैं अब इसके उपर हम दूद डाल देते हमें दूद को थोड़ा से गरम ही डालना है जिससे की दूद अंदर तक अच्छे से चला जाए अब हम ब्रेड को थोड़ा सा सैट कर देते हैं अब इसके उपर हम ड्रेड फूट डाल देते हैं उसके लिए यह हमने बादाम लिए है वो डाल देते हैं प्राइफूट आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं जो भी आप खाना पसंद करते हैं थोड़ी से पिस्ते अब यह मिठाई देखने में और भी जड़ा सुन्दल लगें उसके लिए हम इसके उपर थोड़ी से चांदी की बरक लगा देते हैं अगर है तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं अगर नहीं है तो कोई बात नहीं आप इसे बिना चांदी की बरक की भी बना सकते हैं कि बस इसे मठाई देखने में सुन्दल लगती है आप चांदी की बरक को इस तरीके से भी लगा सकते हैं आप यह पिछाय मठाई कृष्ट्य नदी लग रहा है अब हम इसे आदे घंटे के लिए फ्रीज में ठंड़ होने की लिए रख देते हैं यह ठंडी होने के बाद खाने में बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगती है आद़ घंटा करीब हो गया है हमने इसे फ्रीज में से निकाल लिया है अब मैं आपको देखा भी देती हो किती सॉफ्ट जूसी बनके तयार हुई है अब इसमें से हम एक पीस ले लेते हैं आप देख पाले कितनी बढ़िया मठाई बनके तयार हुई है अब मैं आपको काटके भी दिखा देती हूँ किती सॉफ्ट जूसी बनके तयार हुई है और यह देखने में किती सुंदल लग रही है और यह खाने में भी बहुत ही ज़दा टेस्टी लगती है तो आप भी इसे बनाईए और खाएए फिर मुझे कमेंट्स करके यह ज़रूर बतेए कि आपको यह कैसी लगी अगर आपको मेरी रैस्पी थोड़ी भी पसंद आती है तो रैस्पी को लाइक कीजिए चैनल को सस्क्राइब कीजिए और ज़दस ज़दस शेयर कीजिए अब हम फिर मिलते हैं सिदने की टेस्टी रैस्पी के साथ जब तक के लिए नमस्कार